हेलो फ्रेंड्स, कैसे आप सब लोग। फ्रेंड्स, जैसे कि हमने आपसे कहा था कि जो ctet हो गया, dsssb हो गया, up tet हो गया, उसमें जो आपके मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। देखिए अब हमने क्या काम किया है, हम जो कंटेंट रहेगा, जो आपके चैप्टर रहेंगे, जैसे बात की जाए साइकोलॉजी की बात की जाए आज, जैसे जीन पियाजे, कोलबर, वाइगोत्स्की जितने भी साइंटिस्ट है या फिर जो भी आपके चैप्टर रिलेटेड है साइकोलॉजी से, जैसे इंटेलिजेंस हुआ, पर्सनैलिटी हुआ, वो सब चीज़ तो हम आपको चैप्टर बाय चैप्टर उसके कवर कराएंगे। और चैप्टर कवर कराने के बाद उनसे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन आज तक एग्जामों में पूछे गए वो आपको प्रोवाइड करेंगे। लेकिन उनके साथ साथ कुछ ऐसे क्वेश्चन भी आते हैं जो उन्हीं के बराबर ही इसमें अपना योगदान रखते हैं। जैसे कि बात की जाए पेडागोजी के क्वेश्चन की, जो कि काफ़ी पूछे जाते हैं, चाहे कोई कोई सा भी एग्जाम हो। उसके अलावा कुछ क्वेश्चन ऐसे पूछे जाते हैं कि फ़लाना इंस्टीट्यूट कहाँ पे है, या फ़लाने किस किस महान आदमी ने फ़लाने ने क्या कहा, या वो किस उससे जुड़ा। तो इस तरीके के क्वेश्चन भी काफ़ी पूछे जाते हैं ना एग्जाम में। तो खाली हम अपना साइकोलॉजी के चैप्टर कवर करके नहीं बैठ सकते, उसके अलावा हमें सारा करना पड़ेगा साइकोलॉजी की, क्योंकि अगर ctet up tet इनमें बात की जाए तो तीस तीस नंबर का आता है, वो भी ऊपरी ऊपरी पूछा जाता है, तो ज़्यादा डीप नहीं आता। लेकिन अगर बात की जाए dsssb की तो उसमें सौ नंबर का आएगा और उसमें थोड़ा डीपली पूछा जाता है। तो उसमें हम सारा चीज़ आपका इसमें कवर करा रहे हैं, वो आपके चैप्टर अलग से करा दिए जाएंगे, उनकी सीरीज़ अलग है, लेकिन जो उससे रिलेटेड है वो आपको आज कराए जा रहे हैं। तो उसमें जो क्वेश्चन पूछे गए हैं वो आज मैंने इसमें इंक्लूड किए हैं। चलिए बात करते हैं उन क्वेश्चनों की। पहला क्वेश्चन है, कक्षा में अनुशासन बनाए रखने के लिए सर्वाधिक प्रभावशाली उपाय क्या है? मतलब जो डिसिप्लिन बनाना है क्लास में, उसमें सबसे अच्छा उपाय क्या है, तो वो पूछा है इसमें। पहली बात करती है अनुशासनहीन छात्रों को कक्षा से बाहर निकाल देना। देखिए ये तो कोई बनता नहीं कि अगर कोई डिसिप्लिन में नहीं है स्टूडेंट उसको क्लास से बाहर निकाल दे, तो ये तो बनता नहीं है। शिक्षण को रोचक एवं व्यवहारिक बनाना, ये देखिए अच्छा बनता है कि अगर हम शिक्षण को इस तरीके से रोचक बना दें कि बच्चे उसके प्रति लगाव रखें या अपनी अटेंशन जाहिर करें शिक्षण के प्रति, तो हम कक्षा में डिसिप्लिन आराम से बना सकते हैं, ईजिली बना सकते हैं। तो ये जो दूसरा ऑप्शन है ये हमारा अभी तक लग रहा है अप्रोप्रिएट इसमें। तीसरा बात करते हैं, छात्रों के अभिभावकों को सूचित करना, नहीं ऐसा नहीं कर सकते। अनुशासनिक छात्रों को विशिष्ट सुविधाएं प्रदान करना, बिल्कुल नहीं कर सकते। जो दूसरा आंसर है वही इसमें अप्रोप्रिएट लग रहा है काफ़ी इन दोनों में, तो इसलिए दूसरा आंसर जो है इसका सही हो जाएगा।
बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। कक्षा में विद्यार्थियों को अधिगम के लिए प्रेरित करने हेतु किस युक्ति का अनुप्रयोग आप नहीं करते हैं? देखिए अधिगम मीन्स लर्निंग, लर्निंग के लिए प्रेरित करने हेतु किसका उपयोग नहीं कर सकते? छात्रों में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा स्थापित करना, देखिए ये तो हम करते हैं, एक हेल्दी कंपटीशन अगर स्टूडेंट के बीच में हो जाए तो उससे ज़रूर प्रेरित होंगे, तो ये तो नहीं हुआ इसमें। उन्हें आत्मगौरव की अनुभूति करना, ये भी बिल्कुल एक पॉजिटिव हुआ, तो ये भी इसका आंसर नहीं बनता। उनकी अत्यधिक प्रशंसा करना, ये कुछ डाउट में आता है कि अगर उनकी ज़्यादा प्रशंसा करेंगे तो वो ज़्यादा लर्निंग के लिए प्रेरित नहीं होंगे, कहीं ना कहीं उनके मन में दूसरी फीलिंग आएगी। फोर्थ है गतिविधि आधारित शिक्षण अधिगम विधियों का अनुप्रयोग करना, देखिए बिल्कुल बनता है। तो इन ये फर्स्ट सेकंड फोर्थ ये बिल्कुल प्रेरित करने के लिए जो युक्तियाँ है ये बिल्कुल सूटेबल बैठती है क्लास के लिए। लेकिन अगर बात की जाए थर्ड नंबर की, तो इस युक्ति का प्रयोग हम नहीं कर सकते हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से किसी एक से शिशु के अधिगम को सहायता नहीं मिलती। इन फोर्थ ऑप्शन में से कौन सा है जिससे किसी बच्चे के लर्निंग में सहायता नहीं मिलती? पहला है अनुकरण। अनुकरण मीन्स होता है कॉपी करना किसी चीज़ को, तो इसे काफ़ी बार पूछा जाता है साइकोलॉजी में ये वर्ड, तो आप इसे ऐसे याद कर लीजिएगा, अगर अब कोई किसी की कॉपी करता है तो वो अनुकरण होगा। देखिए कॉपी करने से शिशु सीखता है कहीं ना कहीं दूसरों को देखकर, तो ये तो बनता है। दूसरा है अभिप्रेरणा, अभिप्रेरणा भी बनता है अगर वो उससे मोटिव रहेगा। थर्ड है स्कूल का बस्ता। देखिए स्कूल का बस्ते से तो उसे कोई हेल्प ऐसी खास कर मिलती नहीं, तो स्कूल का बस्ता इसमें जो है ज़्यादा सही रहेगा आंसर, जिससे उसे कुछ हेल्प नहीं मिलती। पुरस्कार, अगर हम बच्चे को प्राइज़ दे तो उससे ज़रूर उसके अंदर एक पॉजिटिव फीलिंग आएगी, तो इसके लर्निंग में सहायता देता है। तो इसमें थर्ड ऑप्शन जो है वही अलग लग रहा है, तो थर्ड ऑप्शन इसका आंसर हो जाएगा। अगला देखते हैं, बेसिक शिक्षा हेतु महात्मा गांधी ने पाठ्यक्रम पर बल दिया है। मतलब जो महात्मा गांधी थे हमारे, उन्होंने किस पाठ्यक्रम पर बल दिया है? जो बेसिक, इसमें एक क्वेश्चन देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, और हर एग्जाम में मतलब इससे रिलेटेड कुछ ना कुछ पूछा ही जाता है। कभी क्वेश्चन ये आता है कि बेसिक शिक्षा के जन्मदाता कौन है, बेसिक शिक्षा किससे जुड़ी है, या महात्मा गांधी ने कौन सी शिक्षा दी, तो बेसिक शिक्षा हो जाएगी। तो आप इसको इस तरीके से भी याद कर लीजिए, इस क्वेश्चन में से भी कई सारे आंसर निकल रहे हैं, तो इस तरीके से आप इसे याद कीजिए। लेकिन इसमें पूछा गया है कि किस पाठ्यक्रम पर बल दिया है, तो जो बेसिक शिक्षा महात्मा गांधी ने दी थी, उन्होंने ज़्यादातर हस्तकला केंद्रित शिक्षा पर बल दिया था। और ये बहुत ही इम्पोर्टेंट पाठ्यक्रम था, क्योंकि क्या होता है अगर हम बच्चे किसी चीज़ को रट लेते या फिर दूसरे की कॉपी करते तो उसे लंबे टाइम तक याद नहीं कर पाते। लेकिन अगर बात की जाए खुद ही करने से कोई काम, अगर मान लीजिए हम काम कोई खुद करते हो, बच्चों को छोड़ दीजिए हम खुद करते हैं या हाथ से कोई खुद के काम करते हैं, तो हम उसे कहीं ना कहीं ज़्यादा टाइम तक याद कर पाते हैं बजाय उसे रटने के। तो इसलिए इसका आंसर हो जाएगा बी, हस्तकला केंद्रित। नेक्स्ट, बच्चों में अच्छे चरित्र निर्माण के लिए क्या आवश्यक है? पहला है पाठ्य पुस्तकों में चरित्र निर्माण संबंधी पाठ होने चाहिए, ठीक है, हो सकता है पॉइंट बनता है। चरित्र निर्माण के लिए व्याख्यान देना दिए जाने चाहिए, बिल्कुल नहीं बनता अगर व्याख्यान देंगे चरित्र निर्माण से संबंधित। देखिए कोई किसी को कितना ही बोल ले कितना ही कर ले, अगर कोई बच्चा या हमें अगर खुद से अंदर से मोटिवेट नहीं रहेंगे तो हम उसको फॉलो नहीं कर पाएंगे, तो व्याख्यान देने का तो कुछ मतलब ही नहीं बनता, तो ये दूसरा पॉइंट तो बनता ही नहीं। थर्ड है कक्षा कक्ष गतिविधि इस प्रकार से हो कि बच्चों को चरित्र निर्माण में सहायता मिल सके। देखिए ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट आंसर लग रहा है, तो ये हो सकता है थर्ड। फोर्थ और देख लेते हैं, महापुरुषों की जीवनी बच्चों को पढ़ाई दे जानी चाहिए। और मेरे ख्याल से फोर्थ ऑप्शन को सुनते ही काफ़ी बच्चों ने अभी तक इस पर टिक भी लगा दिया होगा कि क्योंकि उन्होंने रट रखा है कि अगर चरित्र निर्माण करना है तो महापुरुषों की जीवनी पढ़ानी चाहिए। बिल्कुल पढ़ा आपने ठीक है, लेकिन आपको सारे ऑप्शन पढ़ के ही आंसर देने चाहिए साइकोलॉजी में। साइकोलॉजी आपका ऐसा सब्जेक्ट नहीं है कि आपने क्वेश्चन पढ़ा और उसका आंसर आपने कहीं पढ़ रखा है सीधा उस पर टिक मार दिया, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं करना, क्योंकि इसमें कौन सा ऑप्शन किस ऑप्शन पर भारी पड़ जाए तो ये डिपेंड करता है। तो इसमें जो थर्ड ऑप्शन है वो फोर्थ ऑप्शन पर ज़्यादा भारी भारी बैठ रहा है, तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। इसलिए समझ समझ कर आपको आंसर देने चाहिए साइकोलॉजी में। एक आदर्श अध्यापक में पाए जाने वाला गुण है, ये जो उसकी आ, एक गुण है टीचर होता है उसका इसमें गुण पूछा है। तो पहला है लोकतंत्रात्मक दृष्टिकोण, ठीक है, यानी जो डेमोक्रेटिक दृष्टिकोण होता है एक टीचर का वो होना चाहिए, सबके लिए इक्वल होना चाहिए, भेदभाव रहित होना चाहिए, तो बिल्कुल पहला बनता है। दूसरा है विषय वस्तु पर अधिकार, बिल्कुल अगर विषय वस्तु पर आधा अधिकार होगा तो इसके लिए पॉजिटिव साइन रहेगा। बाल मनोविज्ञान का ज्ञान, ये भी बिल्कुल सही बैठता है इसके अंदर, क्योंकि अगर टीचर को बाल मनोविज्ञान का ज्ञान नहीं आएगा तो बच्चे की जितनी भी प्रॉब्लम है या बच्चों को किस तरीके से हैंडल करना है वो अच्छी तरीके से समझा पाएगा। और साइकोलॉजी में बाल मनोविज्ञान को सब्जेक्ट के रूप में डाला भी इसलिए ताकि टीचर ये समझ सके कि बच्चा जब अपनी छोटी अवस्था से बड़ी अवस्था तक बड़ा होता है उस दौरान उसमें क्या चेंज आते हैं और किस तरीके से हम उसमें बदलाव करके उसे एक अच्छा नागरिक बना सकते हैं और उसका उसकी लाइफ में भी एक अच्छा सपोर्ट दे सकते हैं। तो बाल मनोविज्ञान इसमें बैठता है। तो डी ऑप्शन है उपरोक्त सभी, ठीक है, उपरोक्त सभी बैठ जाएंगे तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ, क्योंकि सभी गुण पाए जाते हैं आदर्श टीचर में। आपकी कक्षा में एक बच्चा रोज आपको परेशान करने के लिए अप्रासंगिक प्रश्न पूछता है, मतलब कुछ भी सब्जेक्ट से रिलेटेड नहीं है जो प्रश्न वो पूछता है। आप पढ़ा रहे हो कुछ और हो और टॉपिक रहे हो और वो पूछ कुछ और लेता है, तो इसमें आप क्या करोगे? पहला है प्रधान प्रधानाचार्य से शिकायत करेंगे, नहीं इतनी नौबत नहीं आएगी। दूसरा उसे डांटेंगे, नहीं डांटना तो है नहीं किसी बच्चों को, ना तो डांटना है और ना ही उसे किसी प्रकार का उसे दंड देना है, तो ये दोनों चीज़ें तो करेंगे नहीं। उससे बातचीत करेंगे, देखिए ये ऑप्शन जो है ये ज़्यादा सही लग रहा है कि अगर उससे बातचीत करेंगे कि वो ऐसा क्यों कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसका समाधान जल्दी मिलेगा। उसके माता पिता से शिकायत करेंगे, बिल्कुल नहीं, तो इसका आंसर जो है थर्ड हो जाएगा, उससे बातचीत करेंगे। एनसीएफ 2005 के अनुसार, एनसीएफ जितना भी है उसके लिए मैं आपके बाकायदा एक अलग से वीडियो बना दूंगा, क्योंकि एनसीएफ में भी काफ़ी क्वेश्चन है जो हर एग्जाम में पूछे जाते हैं, लेकिन फ़िलहाल जो इससे रिलेटेड रिलेटेड कुछ क्वेश्चन है वो मैं आपके इसमें करा देता हूँ। नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क 2005 इसकी फुल फॉर्म है, एक एग्जाम में पूछी भी गई थी। गलतियाँ इस कारण महत्वपूर्ण होती है, गलतियों को पूछा है कि वो क्यों महत्वपूर्ण होती है। यह कक्षा से कुछ बच्चों को हटाने के लिए आधा स्थान उपलब्ध कराती है, बिल्कुल नहीं। यह अध्यापकों को बच्चों को डांटने के लिए एक तरीका उपलब्ध कराती है, ये बिल्कुल भी नहीं होगा। यह बच्चे के विचार की अंतर्दृष्टि उपलब्ध कराती है तथा समाधान समाधानों को पहचानने में सहायता करती है, बिल्कुल सही कही है। एनसीएफ जो है गलतियाँ जो होती है इसलिए महत्वपूर्ण होती है। फोर्थ भी देख लेते हैं, यह विद्यार्थियों को उत्तीर्ण एवं अनुत्तीर्ण, पास और फेल समूह में वर्गीकृत करने के लिए महत्वपूर्ण उपकरण है, बिल्कुल नहीं बनता डी, तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अगला देखते हैं, शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 राइट टू एजुकेशन, ये भी मैं आपको करा दूंगा जिस दिन एनसीएफ करा दूंगा उसी के अंदर ही आपका इंक्लूड कर दूंगा मैं कि राइट टू एजुकेशन क्या है। इसमें यही से एक आपका आंसर भी तैयार होता है, कभी-कभी एग्जाम में आ जाता है कि शिक्षा का अधिकार अधिनियम जो है वो किस साल में लागू हुआ, तो याद कर लीजिए वो हुआ था 2009 में। ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है। इसमें पूछा है राइट टू एजुकेशन 2009 में एक अध्यापक को निम्नलिखित निम्न में से किस दायित्व को पूरा करना होगा, ठीक है। तो पहला है विद्यालय में नियमित रूप से समय पर उपस्थित रहना होगा, ठीक है, पहला ऑप्शन बनता है। दूसरा है पाठ्यक्रम का संचालन कर पूरा करना होगा, ठीक है, ये भी बनता है बिल्कुल।
संपूर्ण पाठ्यक्रम को निर्धारित समय पर पूरा करना होगा, बिल्कुल ये भी बनता है। तो तीनों ही ऑप्शन बनने हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा डी, ये लगा लीजिए आप। नेक्स्ट देखते हैं, एनसीटीई का पूर्ण रूप क्या है? फुल फॉर्म पूछ ली जाती है एनसीटीई, तो इसकी फुल फॉर्म याद कर लीजिए आप, national council for teacher education, ये इसकी फुल फॉर्म हो जाएगी ऑप्शन डी। कभी-कभी इसमें एक ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जो एनसीटीई है वो किस वर्ष लागू किया है, तो आप उसे भी लिख लीजिए कि ये 1995 में हुआ था। ये भी आपके लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। इसके थोड़े डिटेल में मैं आपको बता दूंगा जब उन टॉपिक को आपका कवर कराऊंगा। फिलहाल आप दो चीज़ याद कर लीजिए, फुल फॉर्म ये कब लागू हुआ 1995 में। RTE act, right to education act 2009 के अनुसार प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के प्रति सप्ताह कुल कितने घंटों की योजना बनाकर तैयार करते हैं? हर एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन है, और अगर मैं गलती नहीं हूँ तो जो DSSB का अभी कैंसिल हुआ था एग्जाम, उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। फिर चाहे वो किसी भी ctet हो, यूपी टेट हो, DSSB हो या, या कोई भी KVS हो, कोई और एग्जाम हो, ये क्वेश्चन काफ़ी बार पूछा गया है, तो इसे आप याद कर लीजिए। इसका आंसर है बी, 45। अगला देखते हैं, एक प्रभावी अध्यापक वह है जो कर सकता है कक्षा पर नियंत्रण, कक्षा पर नियंत्रण कर सकता है, ठीक है, ये भी बैठ रही है। दूसरा, कम समय में अधिक सूचना देना, ठीक है, ये भी एक इसकी खूबी बैठ रही है, दूसरा पॉइंट भी ठीक है। थर्ड देखते हैं, विद्यार्थियों को सीखने के लिए अभिप्रेरित करना, ये ज़्यादा अप्रोप्रिएट आंसर बैठ रहा है कि विद्यार्थियों को सीखने के लिए अगर मोटिवेट करेगा वो, और उससे क्या होगा, बच्चा खुद ही उसके अंदर से फीलिंग आएगी उसको सीखने के लिए, करने के लिए, और वो ज़्यादा बेनिफिशियल साबित होगा, ना कि शुरू के दोनों। और फोर्थ है, दत्त कार्य को ध्यानपूर्वक जांचना, यानी जो बच्चे का होमवर्क है उसको ध्यान से जांचना। देखिए साइकोलॉजी में आप एक बार ध्यान याद कर लीजिए, जो आपके ऑप्शन, ऑप्शन होते हैं, जो चार दिए होते हैं, चार में से दो तो आपके कहीं ना कहीं एक साइड हट जाते हैं, लेकिन दो ऐसे आएंगे आपके जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कन्फ्यूजन रहेगी कि इसमें से कौन सा आंसर है। दूसरी बात ध्यान रखने, रखने लायक क्या है, जो भी आपके चार ऑप्शन आए, कभी भी पहला दूसरा पढ़ के एकदम टिक मत लगा दीजिए, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है चार में से तीन ऑप्शन बिल्कुल आपके ऐसे लगते हैं हाँ ये तीनों सही है, लेकिन उनमें से कोई सा एक जो उन सबसे बेटर आंसर रहेगा वो आपको पिक करना होता है। तो इसलिए आपको ध्यान से क्वेश्चनों को पढ़ के और ध्यान से ऑप्शन पढ़ के तब उसका आंसर देना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड।
ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड परिणाम था। जो ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड है ये 1987 में आया था और ये जो राष्ट्रीय शिक्षा नीति बनाई गई थी 1986 में, उसका परिणाम था। बेसिकली ये जो है प्राइमरी बच्चों के लिए ये योजना लागू की गई थी। एक राष्ट्रीय शिक्षा योजना 1968 में भी आई थी 1968, लेकिन ये 1986 का में जो आई थी तो ये उसके कारण आया था प्राइमरी स्टूडेंट के लिए। तो इसे भी आज याद कर लीजिए, ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड, राष्ट्रीय शिक्षक योजना या राष्ट्रीय शिक्षा नीति 1986। तो इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। व्यक्तिगत विभिन्नताओं का क्षेत्र है, ठीक है, जो हर आदमी में कुछ ना कुछ अलग डिफरेंट क्वालिटीज़ होती है, किसी में कुछ होती है, किसी में कुछ होती है, कोई अच्छा होता है, कोई बुरा होता है, कोई अच्छा लिख सकता है तो कोई अच्छा बोल सकता है, कोई फिजिकल काम अच्छा कर सकता है, कोई मेंटली कर सकता है। तो हर किसी में की पर्सनैलिटी में कुछ ना कुछ डिफरेंस ज़रूर मिलेगा आपको। तो इसमें वो यही पूछा है कि जो व्यक्तिगत विभिन्नता का क्षेत्र है वो कौन सा है। पहला लिंग भेद, यानी जेंडर जो होते हैं लड़का लड़की, तो लिंग भेद बिल्कुल ठीक है, व्यक्तिगत भिन्नताएं होती है। दूसरा शारीरिक रचना, ठीक है, ये भी व्यक्तिगत भिन्नताओं का आधार है, कोई लंबा कोई छोटा कोई मोटा कोई पतला। थर्ड है मानसिक योग्यता है, ये भी बिल्कुल ठीक है, व्यक्तिगत भिन्नता का क्षेत्र है, किसी की जा कैपेसिटी ज़्यादा होती है कोई चीज़ याद करने, किसी की कम, कोई बुद्धिमान कोई मूर्ख। और फोर्थ ऑप्शन है सभी, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ, व्यक्तिगत भिन्नताओं का क्षेत्र ये सभी। अगला देखते हैं, एक शिक्षक को कक्षा में कार्य करना चाहिए, तो पहला है प्रगतिशील भूमिका में, ठीक है, ये भी पहला ऑप्शन आंसर बनना है, ठीक है। दूसरा है प्रभुत्ववादी भूमिका में। देखिए प्रभुत्ववादी भूमिका, एक टीचर को कभी भी इस भूमिका में नहीं आना चाहिए, क्योंकि अगर वो स्टूडेंट के ऊपर अपना रोब जमाएगा या अपना प्रभुत्व जमाएगा तो कहीं ना कहीं स्टूडेंट के अंदर एक नेगेटिव फीलिंग आएगी और वो अपने आप को कहीं ना कहीं जो है एक हीन भावना से अपनी पर्सनैलिटी को देखेंगे कि जब उनका टीचर ही उनके ऊपर प्रभुत्ववादी अपना दबाव जमाएगा। तो दो आंसर, सेकंड जो ऑप्शन है उसे तो आप बिल्कुल नहीं कर सकते। थर्ड है प्रजातांत्रिक भूमिका में, ये ऑप्शन कहीं भी आपको दिख जाए मैं गारंटी देता हूँ आपका 90% आंसर हमेशा सही मिलेगा, मिलेगा। 90% या 95% आंसर सही मिलेगा। या तो प्रजातांत्रिक भूमिका आ जाए या लोकतांत्रिक भूमिका आ जाए या डेमोक्रेटिक रोल आ जाए, कुछ भी आ जाए पर। और इसमें जो है आप इसे इंग्लिश में और याद कर लीजिए, डेमोक्रेटिक कहीं भी आ जाए इसका आंसर हमेशा यही मिलेगा, टीचर की क्वालिटीज आ जाए कुछ और आ जाए। तो ये थर्ड ऑप्शन ज़्यादा सूटेबल बनना है। फोर्थ भी देख लेते हैं, प्रभावशाली भूमिका में, ये भी बनता है, लेकिन बात की जाए चार ऑप्शन में से तो बनता है थर्ड, प्रजातांत्रिक भूमिका, डेमोक्रेटिक रोल में।
बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम होता है। देखिए, इस क्वेश्चन के आने से पहले सबसे पहले ये बात जान लीजिए, किसी भी बच्चे को आप, क्योंकि आप, आप आगे टीचर बनने वाले हो और ये बात आपके आने वाली पूरी, जब तक आप रिटायरमेंट नहीं ले, ले लेते तब तक आपके ध्यान रखने वाली बात है कि किसी भी बच्चों को आप ना तो उसे कोई शाब्दिक, शाब्दिक मीन्स कुछ बोलकर, जैसा आजकल कुछ, आजकल क्या पहले के टीचर बोल देते हैं ओए गधे इधर आ, या फिर किसी को कुछ जातिवाचक वाचक शब्द बोल दे किसी की, तो वो हम यूज नहीं कर सकते। या गैर शाब्दिक दंड, किसी भी तरह के तरह का दंड, शाब्दिक हो गैर शाब्दिक हो, फिजिकली हो मेंटली हो, अगर किसी भी क्वेश्चन में ये आ जाए और उस ऑप्शन में दिया हो तो सबसे पहले आप काट देना, क्योंकि ये आंसर कभी भी ठीक नहीं बैठ सकता। भले ही आपको तीनों ऑप्शन बिल्कुल गलत लगे और ये सही लगे, लेकिन मेरी आपको एक पर्सनल सजेशन है, बिल्कुल भी इसे टिक मत करना, क्योंकि बच्चों को किसी भी तरह का दंड नहीं दिया जा सकता है। तो ये इसमें पूछा है कि बच्चों को शाब्दिक या गैर शाब्दिक दंड देने का परिणाम होता है, क्या होता है? पहला, उन्हें कार्य करने के लिए प्रेरित करना, बिल्कुल नहीं। बच्चे की छवि की सुरक्षा करना, इससे छवि की सुरक्षा नहीं होगी, उल्टा और उसमें हीन भावना होगी। थर्ड, उनके अंकों में सुधार होना, बिल्कुल नहीं होगा। उनके स्वयं के प्रति अवधारणा को नष्ट करना, देखिए ये आंसर इसमें सही है। अगर बच्चों को किसी भी तरह का दंड देते हैं जो, तो बच्चा जो खुद अपने बारे में जो सोचता है तो कहीं ना कहीं उसकी जो अवधारणा है वो इससे नष्ट हो जाएगी। तो इसका आंसर है फोर्थ। और मेरी आप बात ध्यान रख लीजिए पूरी लाइफ भर तक के लिए, जब तक आप टीचर बने रहोगे, क्योंकि आप बनने वाले हो, कि आप बच्चों को किसी भी तरह का दंड नहीं दे सकते, चाहे किसी भी तरह का हो। बात कर लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की। अधिगम अनुभवों, लर्निंग एक्सपीरियंस को इस प्रकार से आयोजित किया जाना चाहिए जिससे अधिगम को सार्थक बनाया जा सके। नीचे दिए गए अधिगम अनुभवों अधिगम जिससे अधिगम को सार्थक बनाया जा सके। नीचे दिए गए अधिगम अनुभवों में से कौन सा बच्चे के लिए सार्थक अधिगम को सुगम नहीं बनाता? फर्स्ट, विषय वस्तु की केवल याद करने के आधार पर पुनरावृत्ति, बिल्कुल सही बैठता है, पहला ही ऑप्शन सही आ गया, लेकिन बाकी के देख लेते हैं। विषय वस्तु पर प्रश्न बनाना, ये तो पॉजिटिव चीज़ हो जाएगी बनाएगा तो। प्रकरण पर परिवर चर्चा और वाद विवाद, ये भी पॉजिटिव चीज़ हो जाएगी, इससे तो लर्निंग जो है आसान हो जाएगी। प्रकरण पर प्रस्तुतिकरण, तो ये तीनों जो ऑप्शन है ये तो बिल्कुल पॉजिटिव चीज़ में आ रहे हैं, खाली एक ऑप्शन है जो फर्स्ट, जो इसे सुगम नहीं बनाता, तो इसका आंसर हो जाएगा फर्स्ट।
नेक्स्ट देख लेते हैं, शिक्षणों में अध्यापकों के द्वारा विद्यार्थियों का आकलन इस अंतर्दृष्टि को विकसित करने के लिए किया जा सकता है। पहला, उन विद्यार्थियों की पहचान करना जिन्हें हाई क्लास में प्रमोट करना है, नहीं बिल्कुल नहीं। उन विद्यार्थियों को प्रमोट न करना जो विद्यालय के स्तर के अनुकूल नहीं है, नहीं ये भी नहीं है। शिक्षार्थियों की आवश्यकता के अनुसार शिक्षण उपागम में परिवर्तित करना, बिल्कुल सही। अगर जो स्टूडेंट होते हैं उनकी आवश्यकता के अनुसार शिक्षण उपागम में परिवर्तित कर देते हैं तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल रहेगा। कक्षा में प्रतिभाशाली तथा कमज़ोर विद्यार्थियों के समूह बनाना, नहीं बिल्कुल नहीं, इसका आंसर हो जाएगा थर्ड। अगला, जब एक शिक्षक यह समझता है कि स्वाभाविक रूप से लड़के लड़कियों लड़के गणित में लड़कियों से अच्छे दर्शाता है कि अध्यापक है। देखिए इस क्वेश्चन में मैं आपके सारे इससे रिलेटेड सारे क्वेश्चन अभी अच्छे तरीके से बता देता हूँ जो इससे पूछे जाते हैं। कभी भी आपके क्वेश्चन में ये आ जाए कि कोई भी चीज़ हो जहाँ आप लड़के के मुकाबले लड़की को ज़्यादा प्रेफरेंस दोगे या लड़की के मुकाबले लड़के को ज़्यादा वैल्यू या तरजीह दोगे, तो कहीं ना कहीं लैंगिक पूर्वाग्रह से संबंधित ज़रूर होगा। तो क्वेश्चन में आप किसी भी तरीके का क्वेश्चन पूछ ले एग्जामिनर आपसे, अगर वो ये क्वेश्चन में ये आता है कि जहाँ आप लड़के को लड़की से ज़्यादा उच्च समझोगे या लड़की को लड़कों के समझोगे, तो आपका उसका आंसर लैंगिक पूर्वाग्रह आंसर आएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा पहला, देखते लगा दीजिए, लिंग पक्षपाती। कक्षा अध्यापक ने राघव को अपनी कक्षा में अपने कीबोर्ड पर स्वयं तैयार किया गया मधुर संगीत बजाते हुए देखा। कक्षा अध्यापक ने विचार किया कि राघव में डैश बुद्धि उच्च स्तरीय थी। देखिए उसे क्लास में किसी स्टूडेंट को संगीत बजाते देखा तो उसमें किस तरीके की बुद्धि है पूछा है। शारीरिक गतिक बोध, शारीरिक की हो सकती है, अपने वो हाथ थोड़े चला रहा है, लेकिन इतनी भी नहीं हो सकती। दूसरा संगीत में बिल्कुल सही बैठता है, संगीत में बुद्धि है तभी वो संगीत बजा रहा है। भाषाई भाषाई का इसमें कोई रोल नहीं है, स्थानिक बिल्कुल नहीं, तो इसका आंसर आ जाएगा संगीत में। बाल केंद्रित शिक्षा में शामिल है। पहला, बच्चों का एक कोने में बैठना बिल्कुल नहीं। दूसरा, प्रतिबंधित परिवेश में अधिगम, ये भी नहीं। थर्ड, वे गतिविधियां जिनमें खेल शामिल नहीं होते, बिल्कुल नहीं। बच्चों के लिए हस्तपरक गतिविधियां, ये सही है। और अभी पीछे क्वेश्चन भी आया था जिसमें महात्मा गांधी ने जो बेसिक शिक्षा पद्धति दी थी उसमें हस्तशिल्प को ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी गई थी, तो ये सेम इसके अंदर आ गया है, तो इसका आंसर हो जाएगा फोर्थ। क्योंकि बच्चा जितना अधिक अगर खुद से करेगा, अपने हाथों से कोई काम करेगा, तो जो जल्दी सीखेगा बजाय किसी चीज़ को सुनकर रटकर। तो हमेशा ये बात ध्यान रख लीजिए किसी भी क्वेश्चन में। राष्ट्रीय साक्षरता मिशन, अभी हाल ही के यूपी अड़सठ पाँच सौ में ये वाले क्वेश्चन सेम आया था वह। तो राष्ट्रीय साक्षरता मिशन की शुरुआत कब हुई, इसे आप याद कर लीजिए, पाँच मई उन्नीस सौ अट्ठासी को। संविधान में शिक्षा को किस सूची में सम्मिलित किया गया है, ये भी अभी पूछा गया था एग्जाम में, तो ये सूची में शामिल किया गया है समवर्ती सूची को।
तो देखिए गाइस, ये आपके इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जो वो मैंने इसमें शामिल कर दिए। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, अलग-अलग एग्जामों में पूछे गए थे। और ये जो क्वेश्चन मैंने आपके इसमें जितने भी डाले हुए हैं, ये अलग-अलग बुक और अलग-अलग पेपर से जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो निकाल के डाले हैं। टॉपिक वाइज तो मैं आपके करा ही रहा हूँ, जो आपके सब्जेक्ट से रिलेटेड है, जो आपके जितने भी थ्योरिकल हैं वो मैं आपके करा रहा हूँ। लेकिन उसके अलावा जो पेडागोजी के क्वेश्चन है या फिर जो आपके जैसे जितने भी इंस्टीट्यूट है इनके कब बने, कब आए, कौन सी नीति आई, ये सब आए, ये भी मैं सब मैं आपको इसमें इंक्लूड कर रहा हूँ। तो इसकी, इसके लिए मैं आपको जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है वो इसमें देता रहूँगा, बाकी वो आपके कवर होते रहेंगे। तो मुझे उम्मीद है कि आपको मेरी बनाई गई वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, क्योंकि अगर, अगर आप सब्सक्राइब करते हो तभी आपके पास नोटिफिकेशन आएगा, जिससे कि आप जितनी वीडियो हम अपलोड करेंगे आपके सामने वो आती चली जाएगी। और इसी के साथ मैं वीडियो को स्टॉप करता हूँ। Thank you.